नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल zaradiseastro पर। आज हम आपके लिए लाए हैं एक और वीडियो जिसमें हम जानेंगे प्रकृति के शुभ संकेतों के बारे में कि वह कौन से संकेत है जिनसे पता चलता है कि आपका अच्छा समय कब आने वाला है। शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना न भूलें। चलिए इस आध्यात्मिक यात्रा की शुरुआत करते हैं। जब किसी व्यक्ति का अच्छा समय आने वाला होता है तो उसे प्रकृति और जीव जंतुओं के माध्यम से महत्वपूर्ण शुभ संकेत मिलते हैं। हमारे ऋषि मुनियों ने वेदों में ऐसे संकेतों का उल्लेख किया है जिनसे हम भविष्य के अच्छे या बुरे समय का अंदाजा लगा सकते हैं। इन संकेतों के माध्यम से प्रकृति हमें पहले ही बता देती है कि बदलाव आने वाला है। भगवद गीता के एक प्रसंग में भगवान श्री कृष्ण ने नारद मुनि को कहा था कि जब किसी व्यक्ति का भाग्य बदलने वाला होता है तो मैं उसे प्रकृति और पशु पक्षियों के माध्यम से इशारे देता हूं। ये संकेत इस बात का प्रतीक होते हैं कि उसका समय बदल रहा है और उसकी किस्मत चमकने वाली है। तो आइए इस ज्ञानवर्धक वीडियो में हम जानते हैं कि कौन से हैं ये शुभ संकेत जो आपके जीवन में बदलाव का संकेत देते हैं। प्राचीन भारतीय शास्त्रों और वेदों में प्रकृति और जीव जंतुओं से जुड़े शुभ अशुभ संकेतों का महत्व गहराई से समझाया गया है। मनुष्य का जीवन और भविष्य कई बार प्रकृति और जीव जंतुओं के व्यवहार से जुड़ा होता है। इन संकेतों के माध्यम से हमारे पूर्वजों ने जीवन की दिशा और आगामी घटनाओं का अनुमान लगाया। इन संकेतों को समझकर हम आने वाले समय में होने वाली घटनाओं की तैयारी कर सकते हैं या अनिष्ट से बच सकते हैं। आइए जानते हैं कि कुत्ते, गाय, हाथी, बिल्ली, उल्लू, कौवा, सांप, कबूतर, कछुआ और घोड़े से जुड़े इन विशेष संकेतों का विस्तार से विवरण क्या है। कुत्ते से जुड़े शुभ अशुभ संकेत। कुत्तों के व्यवहार को प्राचीन काल से शुभ और अशुभ संकेतों से जोड़ा गया है। उनके कई हाव भाव भविष्यवाणियों का माध्यम माने जाते हैं। यहां कुछ प्रमुख संकेतों का विवरण है। एक कुत्ता पूंछ हिलाए। यदि कोई आवारा कुत्ता आपको देखकर पूंछ हिलाता है तो यह शुभ संकेत है। यह आपकी किस्मत के साथ होने और कार्यों में सफलता का प्रतीक है। 2. दाहिनी ओर से शाकाहारी वस्तु। अगर आपको कोई कुत्ता दाहिनी ओर से शाकाहारी वस्तु लेकर जाता दिखता है तो यह आपकी यात्रा में सफलता और धन के आगमन का संकेत है। 3. कुत्ते का भौंकना। अगर कुत्ता सिर्फ आपके ऊपर भौंकता है तो यह चेतावनी है कि आपको अपनी यात्रा या काम को टालना चाहिए। यह अप्रत्याशित घटनाओं से सावधान रहने का संकेत है।
4. कुत्ते का भाग जाना। यदि कुत्ता आपको देखकर भाग जाता है तो यह अशुभ है। इसका मतलब है कि आपके आसपास नकारात्मक ऊर्जा हो सकती है, जिसे हटाने के लिए धार्मिक उपाय करना चाहिए। 5. कुत्ते का रोना। घर के पास कुत्ते का रोना बुरी घटनाओं या बीमारियों का प्रतीक हो सकता है। यदि कुत्ता मुंह ऊपर करके रोता है तो यह अत्यंत अशुभ है। 6. कुत्ते का खेलना। अगर कोई कुत्ता आपको देखकर खेलने लगता है तो यह शुभ संकेत है। यह आपके जीवन में अच्छे बदलाव और तरक्की का प्रतीक है। कुत्ते के ये संकेत हमें हमारे भविष्य के बारे में जानकारी देते हैं। इन संकेतों को समझकर हम अपने जीवन में उचित निर्णय ले सकते हैं। गाय से मिलने वाले संकेत। गाय को हिंदू धर्म में माता का स्थान दिया गया है और इसे अत्यंत पवित्र माना जाता है। गाय को शांति, समृद्धि और पुण्य का प्रतीक माना जाता है। गाय से जुड़ी कई ऐसी घटनाएं हैं जिन्हें शुभ अशुभ संकेतों के रूप में देखा जाता है। शुभ संकेत, यदि आप सुबह के समय घर से निकल रहे हैं और आपको गाय का दर्शन होता है तो इसे अत्यंत शुभ माना जाता है। वेदों के अनुसार गाय का दूध पीना या उसे चारा खिलाना जीवन में शांति और समृद्धि की ओर संकेत करता है। खासकर अगर गाय आपके पास आकर मुंह हिलाती है तो इसका मतलब है कि आपको अपने जीवन में बड़ी सफलता मिलने वाली है। यदि कोई गाय प्रसव करती है और आपको इसका पता चलता है तो यह शुभ समाचार का प्रतीक होता है और आपके जीवन में खुशियां लेकर आता है। अशुभ संकेत, यदि गाय अचानक बीमार हो जाए या अत्यधिक मुरझाई हुई दिखे तो इसे नकारात्मक संकेत माना जाता है। यदि गाय आपके घर के पास आकर रोने लगे या उसे चोट लग जाए तो यह किसी गंभीर घटना या परिवार में किसी सदस्य की बीमारी का संकेत हो सकता है। इस स्थिति में गाय की सेवा करने से नकारात्मकता को टाला जा सकता है। हाथी के शुभ अशुभ संकेत। हाथी को भारतीय परंपरा में बुद्धिमत्ता, शक्ति और समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। भगवान गणेश, जिन्हें विघ्नहर्ता माना जाता है, का सिर भी हाथी का है, जो विघ्न और परेशानियों को दूर करने वाले के रूप में प्रतिष्ठित हैं। हाथी से जुड़े संकेत भी शुभ शुभ होते हैं। शुभ संकेत, यदि आप किसी कार्य के लिए जा रहे हैं और आपको हाथी का दर्शन होता है तो यह अत्यंत शुभ माना जाता है। यह संकेत देता है कि आपका कार्य बिना किसी बाधा के सफल होगा और आपको धन संपत्ति का लाभ मिलेगा। अगर हाथी किसी धार्मिक स्थल या मंदिर के पास दिखाई दे तो इसे भगवान का आशीर्वाद माना जाता है। अशुभ संकेत, अगर कोई हाथी गुस्से में हो या असामान्य व्यवहार कर रहा हो तो यह किसी बड़ी समस्या या बाधा का संकेत हो सकता है। खासकर अगर हाथी आपको देखकर चिंघाड़ता है या आपको अपने रास्ते से हटाने की कोशिश करता है तो इसे चेतावनी के रूप में लें और यात्रा या काम को थोड़ी देर के लिए स्थगित कर दें।
बिल्ली से मिलने वाले शुभ अशुभ संकेत। बिल्ली के रास्ता काटने की बात तो बहुत पुरानी और प्रसिद्ध है। वेदों में भी बिल्ली से जुड़े कुछ विशेष संकेतों का उल्लेख किया गया है। हालांकि सामान्य धारणाएं इसे हमेशा अशुभ मानती हैं, लेकिन वास्तव में बिल्ली से जुड़े कुछ सकारात्मक संकेत भी होते हैं। शुभ संकेत, अगर बिल्ली आपके पैरों के पास आकर सो जाती है या घर में आकर आराम से बैठ जाती है तो इसे शुभ माना जाता है। इसका मतलब है कि आपके घर में शांति और समृद्धि का प्रवेश होने वाला है। यदि बिल्ली किसी मांगलिक कार्य के दौरान शांत होकर बैठती है तो यह संकेत देता है कि वह कार्य सफलतापूर्वक संपन्न होगा। अशुभ संकेत, यदि बिल्ली आपके रास्ते को काट दे, खासकर काली बिल्ली, तो इसे अशुभ संकेत माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इससे आपकी यात्रा या काम में बाधा उत्पन्न हो सकती है। इसी कारण कई लोग इस स्थिति में अपनी यात्रा या कार्य को थोड़ी देर के लिए टाल देते हैं। बिल्ली का अचानक आक्रामक हो जाना या किसी वस्तु को तोड़ना भी नकारात्मक ऊर्जा का संकेत हो सकता है। उल्लू के शुभ अशुभ संकेत। उल्लू को लक्ष्मी माता का वाहन माना जाता है और यह धन और समृद्धि का प्रतीक है। हालांकि उल्लू से जुड़े संकेत कई बार सकारात्मक और नकारात्मक दोनों होते हैं, जिनका अर्थ परिस्थितियों के अनुसार भिन्न हो सकता है। शुभ संकेत, यदि आपको रात में उल्लू दिखाई देता है या उसकी आवाज सुनाई देती है तो इसे धन और समृद्धि के आगमन का संकेत माना जाता है। वेदों के अनुसार उल्लू का दर्शन जीवन में नए अवसरों और शुभ समाचारों का प्रतीक होता है। अशुभ संकेत, अगर उल्लू दिन के समय दिखाई देता है या असामान्य रूप से आवाज करता है तो यह अशुभ माना जाता है। उल्लू की कर्कश आवाज या दिन के समय उसका उड़ना किसी गंभीर समस्या या नुकसान का संकेत हो सकता है। यह संकेत देता है कि आपको अपने कार्यों और निर्णयों में सावधानी बरतनी चाहिए। कौवे से मिलने वाले शुभ अशुभ संकेत। कौवा हिंदू धर्म में पितरों से जुड़ा हुआ है और इसे श्राद्ध कर्म में विशेष रूप से महत्व दिया जाता है। वेदों में कौवे के बारे में कई संकेत बताए गए हैं जो शुभ और अशुभ दोनों हो सकते हैं। शुभ संकेत, यदि कौवा आपके घर के पास आकर मधुर स्वर में बोलता है या आपके भोजन से पहले खाने को छूता है तो यह शुभ संकेत है। यह इस बात का संकेत है कि आपके पितर प्रसन्न हैं और उनके आशीर्वाद से आपके जीवन में शांति और समृद्धि आएगी। अशुभ संकेत, यदि कौवा कर्कश आवाज में जोर से चिल्ला रहा हो या खिड़की दरवाजे पर आकर चीख रहा हो तो इसे अशुभ माना जाता है। यह किसी अनहोनी घटना या परिवार में अशांति का संकेत हो सकता है। ऐसी स्थिति में कौवे को भोजन कराना और पितरों के प्रति श्रद्धा व्यक्त करना सकारात्मक प्रभाव डाल सकता है। सांप से जुड़े शुभ अशुभ संकेत। सांप को शेषनाग और भगवान शिव के साथ जोड़ा जाता है और इसका दर्शन भी शुभ अशुभ दोनों रूपों में देखा जा सकता है।
सांप से जुड़े संकेत आध्यात्मिक जागरूकता और चेतना के प्रतीक माने जाते हैं। शुभ संकेत, अगर सांप शांत भाव में आपको दिखाई देता है या सपने में आता है तो इसे आध्यात्मिक जागरूकता का संकेत माना जाता है। यह संकेत देता है कि आप जीवन में नई दिशाओं की ओर बढ़ रहे।